Hi guys, welcome to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में हम बीए का फ़र्स्ट semester का चैप्टर करेंगे, जो कि है chapter number two, choosing our universe, जो कि लिखा है Stephen Hawking and Leonard Mlodinow ने। हम क्या करेंगे, इंग्लिश के साथ साथ इस चैप्टर की हिंदी भी कवर करेंगे, जिससे हम अच्छे से हमारा आंसर लिख पाएँ। और लास्ट में हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स भी देखेंगे जो हमारे एग्जाम में आ सकते हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। According to the Boshongo people of Central Africa, in the beginning there was only darkness, water and the great god Bumba. तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि केंद्रीय अफ्रीका के बोशोंगो, ये एक कबीले का नाम है जहाँ पर आदिवासी लोग रहते हैं। वहाँ के लोगों के अनुसार स्टार्टिंग में सिर्फ अंधेरा, पानी और महान देव, एक देवता बम्बा नाम था जिनका, वही रहते थे। One day Bumba in pain from stomach vomited up the sun. और एक दिन जब बुम्बा को पेट में दर्द हुआ तो उन्होंने उल्टी की और उस उल्टी में क्या निकला? Sun. In time the sun dried up some of the water leaving land. कुछ समय पाकर सूर्य ने कुछ पानी को सुखा दिया जिससे धरती नजर आने लगी। But Bumba was still in pain, लेकिन बुम्बा को अभी भी पेन था। एंड वोमिटेड सम मोर, और उसने थोड़ी सी और उल्टी की। Up came the moon, the stars and some animals. और जब उसने उल्टी की तो उससे क्या निकल कर आया? कुछ मून, कुछ तारे और कुछ जानवर। The leopard, the crocodile, the turtle and finally man. तो कौन कौन से जानवर निकल कर आए? लियोपार्ड जिसको हम कहते हैं तेंदुआ, मगरमच्छ, टर्टल मतलब कछुआ, और फिर आखिर में मैन मतलब इंसान। The Mayans of Mexico and Central Africa tell of a similar time before creation when all that existed were the sea, the sky and the maker. In the Mayan legend, the maker, unhappy because there was no one to praise him, created the earth, mountain, trees and most animals. तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि जो मायंस है, जो मायंस नाम के कबीले के लोग हैं मैक्सिको में और जो सेंट्रल अमेरिका है, वो भी हमें कुछ ऐसी ही स्टोरी बताते हैं कि कैसे धरती बनी होगी या फिर कैसे मैन बना होगा। तो सबसे पहले क्या था? आकाश था, स्काई था, सूरज था। और जो मायन के लीजेंड मेकर्स है, जो कि लोक कथा है, उसमें उन्होंने कहा कि जो भगवान है वो अनहैप्पी थे। क्यों? क्योंकि उनकी कोई तारीफ करने वाला नहीं था, इसीलिए उन्होंने अर्थ बनाई, माउंटेन्स बनाए, पेड़ बनाए और बहुत सारे जानवर बनाए। But the animals could not speak, so he decided to create humans. लेकिन उनकी तारीफ करने के लिए जानवर तो बोल नहीं सकते थे, इसलिए उन्होंने इंसान बनाए। First he made them of mud and earth, but they only spoke nonsense. तो जब भगवान ने सबसे पहले इंसान बनाए तो वो मिट्टी के बने हुए थे, लेकिन वो सिर्फ बकवास ही करते थे, उनकी बातों में कोई मतलब नहीं होता था। He let them dissolve away and tried again. उन्होंने उसे क्या किया, घुल जाने दिया, क्योंकि वो तो मिट्टी के बने हुए थे, और उन्होंने वापस से कोशिश की।
से
This time fashioning people from wood, और इस समय उन्होंने लकड़ी से इंसान बनाया। The people were dull, लेकिन जो लकड़ी से बनाए गए इंसान थे वो मंदबुद्धि थे। He decided to destroy them, but they escaped into the forest, sustaining damage along the way that altered them slightly, creating what we today known as monkey. तो जो वो मंद बुद्धि के इंसान थे उन्होंने क्या किया, भगवान ने उन्हें नष्ट करने का निर्णय तो किया, लेकिन वो बच के जंगल में भाग गए और रास्ते में उन्हें थोड़ी बहुत चोटें लगी जिसकी वजह से वो थोड़ा सा बदल गए। और वो कैसे बन गए, जिन्हें आज के समय में हम बंदरों को जानते हैं, वो बंदर थे। After the fiasco, the maker finally came upon a formula that worked and constructed the first humans from white and yellow corn. तो बंदरों के बाद क्या हुआ, उस विफलता के बाद जब मेकर जो था, मतलब भगवान जो थे, वो असफल हो गए थे, तो अंत में उन्होंने ऐसा एक फॉर्मूला बनाया जो कि काम कर गया, जिसमें सफ़ेद और पीले मक्के से उन्होंने इंसान को बनाया।
उस
तो ये माना जा रहा है कहाँ पर, मैक्सिको के मायान एक कथा में कि जो पहला इंसान था वो मक्के का बना हुआ था, सफ़ेद और पीले मक्के का, क्योंकि वहाँ पर जो मक्के की खेती है ना वो बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे की जाती है और वो बहुत ज़्यादा फेमस है। Today we make ethanol from corn but so far haven't matched the maker's fear of constructed the people who drink him. तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, आज हम मक्का से मदिरा तो बना लेते हैं, मीन्स दारू तो बना लेते हैं, किंतु अभी तक ऐसे लोग बनाने में रचयिता की बराबरी नहीं कर पाए हैं जो इसे पीते हैं, लेकिन हम उन इंसानों को नहीं बना पाए हैं मक्के से जो कि भगवान ने बनाए थे। Creation myths like these attempt to answer the questions we address. तो ये कह रहे हैं कि जैसे जिस तरह से संसार बना है, जिस तरह से धरती बनी, ऐसी पौराणिक कथाएं ऐसे प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश करती हैं कि भाई कैसे धरती बनी या कैसे इंसान बना। Why is there a universe, यहाँ पर ये सृष्टि क्यों है, क्यों है वो हमने पहले पढ़ी, क्योंकि जो भगवान था उसको अपनी तारीफ सुनने के लिए कोई चाहिए था जो भगवान की तारीफ करे। And why is the universe the way it is, और यूनिवर्स ऐसा क्यों है जैसा हमें दिखाई देता है, ये कुछ और भी तो हो सकता था। Our ability to address such questions have grown steadily in the centuries since the ancient Greeks, more profoundly over the past century. We are now ready to offer a possible answer to these questions. तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि इस तरह के जो क्वेश्चन है कि धरती ऐसी क्यों है, ऐसी, इन सब के बारे में हमारी योग्यता जो है प्राचीन यूनानियों के समय से लेकर नियमित गति से क्रमशः बीती शताब्दियों के दौरान बढ़ती जा रही है। तो ये कह रहे हैं कि पुराने समय से लेकर आज तक जो है ये सारे क्वेश्चंस को जानने की जो इच्छा है हमारे अंदर वो बढ़ती जा रही है।
और इसके जो आंसर हैं वो हम देने के योग्य हो गए हैं। कुछ लोग साइंटिफिक मेथड से इस चीज़ को प्रूव करते हैं कि हमारी धरती ऐसी क्यों है, या फिर कुछ लोग पुरानी कथाओं को देखकर ही सच मान लेते हैं कि ये ऐसी इसीलिए है। सबकी अपनी अपनी धारणा बन चुकी है। One thing that may have been apparent even in early times was that either the universe was a very recent creation or else human beings have existed for only a small fraction of cosmic history. तो यहाँ पर ये बोल रहे कि जो प्रारंभिक समय में स्पष्ट रही होगी एक बात, ये वो ये थी कि जो सृष्टि बहुत ही हालिया रचना रही होगी, मतलब कि सृष्टि या तो अभी अभी बनाई गई होगी, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, या फिर इतिहास में मानव जीवन का अस्तित्व काल अवश्य ही एक छोटा सा अंश रहा होगा, या फिर जो मानव है मतलब इंसान है, जो उनका अस्तित्व है, कितने समय से इंसान इस धरती पे, वो ज़्यादा लंबे समय से नहीं है, उनको बहुत थोड़ा ही समय हुआ है इस धरती पे बिताते हुए हमें। That's because the human race has been improving so rapidly in knowledge and technology that if people had been around for millions of years, the human race would be much further along in its mystery. ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि भाई छोटी ही रही होगी? ऐसा इसलिए क्योंकि मानव जाति ने ज्ञान और तकनीक के क्षेत्रों में इतनी तेज़ी से प्रगति की है, हम इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं कि अगर लोग लाखों लाखों वर्षों से धरती पर रह रहे होते तो मानव जाति कितना ज़्यादा अभी तक इनोवेशन कर चुकी होती और कितना ज़्यादा आगे बढ़ चुकी होती। जिस तरह से हम जितनी जल्दी तरक्की कर रहे हैं हमारी साइंस और टेक्नोलॉजी में, तो ये माना जा रहा है कि इंसान बहुत थोड़े समय से इस धरती पे है, क्योंकि अगर वो लाखों करोड़ों सालों से इस धरती पे होता तो अब तक वो पता नहीं कितनी ज़्यादा इनोवेशंस कर चुका होता और बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर निकाल चुका होता। According to the Old Testament, God created Adam and Eve. तो यहाँ पर हमारी एक नई थ्योरी आ रही है जिसमें वो कह रहे हैं कि एक टेस्टामेंट के अनुसार जो गॉड थे उन्होंने पहले एडम और ईव नाम के लोग बनाए, only six days into creation, और उन्होंने वो छः दिनों में ही बना लिए। तो सबसे पहले भगवान ने क्या बनाया, ये एक नई हमारे पास थ्योरी आ रही है कि एडम और ईव को भगवान ने बनाया, जिन्हें उन्होंने छः सालों में ही सॉरी छः दिन में ही बना दिया था। Bishop Ussher, primate of all the Ireland from 1625 to 1656, placed the origin of the world even more precisely at 9 in the morning on October 27, 4004 BC. We take a different view that humans are a recent creation, but that the universe itself began much earlier, about 13.7 billion years ago. तो यहाँ पर क्या है, सबसे पहले हमने थ्योरी देखी कि ईश्वर ने एडम और ईव नाम के दो लोग बनाए, वो भी उन्होंने छः दिन में ही बना लिए थे।
लेकिन जो बिशप उशर हैं, जिनका नाम उशर है, वो 1625 से 1656 तक पूरे आयरलैंड का आर्च बिशप रहा। उनको एक बहुत बड़ा पद दिया गया था। बिशप वो होते हैं जो चर्च में सबसे बड़े प्रीस्ट होते हैं। उसने संसार के प्रारंभ बिंदु को इससे भी ज़्यादा स्पष्ट रूप से निश्चित कर दिया। 27 अक्टूबर 4004 ईस्वी पूर्व प्रातः 9 बजे। तो उन्होंने हमें यह भी बता दिया कि पृथ्वी कब बनी थी। उन्होंने अपनी जो उनकी पोस्ट थी वहाँ पर, क्योंकि उनको वहाँ का सबसे बड़ा और सबसे ज्ञानी प्रीस्ट माना जा रहा था, तो उन्होंने अपनी तरफ से बता दिया कि 27 अक्टूबर 4004 को हमारे पास पृथ्वी बनकर आ गई थी। हम इससे एक विभिन्न विचार रखते हैं, लेकिन हमारा जो भी लेसन है वो इससे एक अलग विचार रखता है, जो कि हमने देखा कि मानव जीव तो अभी-अभी धरती पर आया है, लेकिन सृष्टि की रचना तो बहुत पहले ही हो चुकी है। और यही साइंस में भी हमने देखने को मिला कि जो हमारी अर्थ है वो 13.7 बिलियन ईयर्स पहले ही बन चुकी थी, और जो हम ह्यूमन बींग्स हैं वो अभी-अभी अर्थ पर आए हैं कुछ सालों पहले ही। बिलियन ईयर्स तो नहीं, बट हाँ मिलियन ईयर्स अगो हम यहाँ पर आ गए थे। The first actual scientific evidence that the universe had a beginning came in the nineteen twenties. तो इस बात का पहला वास्तविक वैज्ञानिक साक्ष्य कब आया हमारे पास? वो 1920 में आया कि भाई धरती कैसे बनी या फिर ह्यूमन बींग्स कब आई। That was a time when most scientists believe in a static universe that had always existed. और जिस टाइम पे हमारे पास ये एविडेंस आए कि भाई पृथ्वी कैसे बनी होगी, उस टाइम पे बहुत सारे जो साइंटिस्ट थे वो ये मानते थे कि यूनिवर्स तो पहले से ही यहाँ पर था, मतलब कि किसी ने इसको बनाया नहीं है, ये पहले से ही था, ये अपने आप बना हुआ है और ये पता नहीं कब से ही ऐसे ही इसी रूप में है। The evidence of the contrary was indirect based upon the observations. और जो इस बात के विपरीत, इसके अपोजिट दिया जाने वाला जो साक्ष्य था, जो एविडेंस था, जो कि एडविन हबल के दिया था, उन्होंने अपने निरीक्षणों के आधार पर बताया कि कैलिफोर्निया के पासाडेना नामक नगर के ऊपर की तरफ स्थित पहाड़ियों में माउंट विल्सन नामक पर्वत चोटी के ऊपर 100 इंच के टेलीस्कोप के साथ किए थे। तो जब उन्होंने ये बताया कि नहीं, यूनिवर्स को बने हुए कुछ ही टाइम हुआ, ये हज़ारों करोड़ों साल पहले से यहाँ पर एग्जिस्ट नहीं करता था। उन्होंने कहा कि कुछ लोग पहले ऐसा मानते थे कि भाई जैसे गॉड होते हैं, हमें नहीं पता कि गॉड कैसे बने या क्या हुआ, उसी तरह से अर्थ भी एक स्टैटिक है जैसे कि गॉड हैं। पृथ्वी या यूनिवर्स को किसी ने बनाया नहीं है, वो अपने आप से ही ऐसी थी, पता नहीं कब से, बहुत सालों से वो ऐसी थी। वो मानना ही नहीं चाह रहे थे कि इसका ओरिजिनल कैसे हुआ। लेकिन एडविन हबल ने अपने 100 इंच के टेलीस्कोप से, जो कि उन्होंने कहाँ पर रखा था, Mount Wilson in the hills above Pasadena California, California में उन्होंने रखा था, वहाँ से उन्होंने इनकी इस बात को बिल्कुल खारिज कर दिया कि ऐसा नहीं है। By analyzing the spectrum of light they emit, Hubble determined that nearly all galaxies are moving away from us and the farther away they are, the faster they are moving. और इस टेलीस्कोप से उन्होंने क्या एनालाइज किया, लाइट से उन्होंने क्या देखा, तो उन्होंने लाइट की गति वगैरह को देखा कि लाइट कैसे स्पीड में आ रही है, लाइट कितनी फ्रिक्वेंसी से आ रही है, और उन्होंने ये बात निश्चय की कि जितनी भी गैलेक्सीज हैं, जो भी ब्रह्मांड में आकाश गंगाएँ हैं, वो हमसे दूर जाती जा रही है और जितनी दूर वो हमसे जाती जा रही है उतनी ही वो फास्ट होती जा रही है उनकी speed. In 1929 he published a law relating their rate of recession on the distance from us and concluded that the universe is expanded. और 1929 में उन्होंने पब्लिश की एक उनकी रिपोर्ट जिसमें उन्होंने कहा कि जितनी ज़्यादा ये गैलेक्सीज हमसे दूर जा रही है, यूनिवर्स उतना ही ज़्यादा फैलता जा रहा है। If that is true then the universe must have been smaller in the past. और अगर ये सच है, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि यूनिवर्स बढ़ता जा रहा है और अगर ये सच है तो इसका मतलब ये है कि यूनिवर्स स्टार्टिंग में छोटा होता था क्योंकि तभी वो अभी बढ़ पा रहा है। In fact if we extrapolate to the distance past, all the matter and energy in the universe would have been concentrated in a very tiny region of unimaginable destiny and temperature, and if we go back far enough there would be a time when it all began, the event we now call the Big Bang. तो वो कहते हैं कि अगर हम देखें, जैसे कि हमने देखा कि अब यूनिवर्स एक्सपेंड होता जा रहा है, तो इसका मतलब है कि पहले जो पावर थी वो एक बहुत छोटे रूप में रही होगी, जो कि बहुत सारी टेम्परेचर, डेंसिटी और ऐसे फैक्टर्स की वजह से बाद में दूर दूर फैलती गई। और इस थ्योरी को हम किस नाम से जानते हैं, बिग बैंग थ्योरी से, जिसमें हमने देखा कि पहले सिर्फ एक नेबुला होती है जो कि एक बहुत बड़ी बॉल होती है और वो एक्सप्लोड कर जाती है, जिससे सन बनता है, अर्थ बनते हैं, ऐसे करके बाकी सारे प्लैनेट्स बनते हैं। तो स्टार्टिंग में ये मानते हैं कि यूनिवर्स बहुत ज़्यादा छोटा था, बट धीरे धीरे टाइम के साथ ये एक्सपेंड होता जा रहा है और, और भी इसके एक्सपेंड होने के चांसेस हैं, क्योंकि गैलेक्सीज जो हैं वो एक दूसरे से दूर जाती जा रही है बहुत ज़्यादा तेज़ स्पीड में। यहाँ पर हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। इसके बाद हम इस चैप्टर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास आता है, what idea does the chapter discuss. तो अभी हमने देखा कि चैप्टर का क्या आइडिया है। ये पूरा चैप्टर हमें यूनिवर्स के बारे में बताता है कि कैसे अर्थ बनी होगी या कैसे ह्यूमन बींग्स बने होंगे। बट मेन आइडिया इस चैप्टर का क्या है, यूनिवर्स के बारे में, क्योंकि इसमें थ्योरीज बताई गई है, बिग बैंग थ्योरी और बहुत सारे साइंटिस्ट की रिसर्चेस। डिस्क्राइब बुम्बा। अब हमें बुम्बा के बारे में बताना है। तो बुम्बा के बारे में हमने सबसे पहले पढ़ा कि जो गॉड हैं कहाँ के, सेंट्रल अफ्रीका के उनको बुम्बा कहा गया इसमें, और उनका एक दिन पेट दर्द हुआ और उन्होंने वॉमिटिंग की तो उससे सन निकला और उसके बाद उनके पेट में जब रिलीफ नहीं हुआ फिर उन्होंने और थोड़ी सी वॉमिटिंग की, जिसके बाद बाकी सारे एनिमल्स, प्लैनेट्स और स्टार वगैरह निकले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the joke that the authors make regarding ethanol. तो ऑथर ने यहाँ पर इथेनॉल के बारे में क्या जोक बनाया है? तो यहाँ पर हमने देखा था कि, अ, इथेनॉल किससे बनती है, कौन से बनती है, और हमने एक लाइन भी पढ़ी थी कि भगवान ने कौन से आदमी बनाया था और उस आदमी ने कौन से जो है वो क्या बना दी थी, शराब बना दी थी, लेकिन वो आज तक कभी भी उस कौन से वापस से कोई अच्छा इंसान नहीं बना पाया है। इंसानों ने सिर्फ शराब ही बनानी सीखी है उस चीज़ से। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि according to the Mayan legend the maker made the first humans from corn. Today we make ethanol from corn but can't make the people who drink it. तो यहाँ पर वो कहना चाह रहे हैं कि इंसानों ने भगवान ने तो कौन से इंसान बनाए, इंसानों ने कौन से क्या बनाया, कौन का मतलब होता है मक्का, मक्का से बनाई उन्होंने शराब, लेकिन वो कभी भी ऐसे इंसान नहीं बना पाए जो इनसे कौन से क्या पी सके, दारू पी सके। वैसे तो हम इंसान ही रिप्रोड्यूस करते हैं इंसानों को, लेकिन यहाँ पर वो एक व्यंग्य में कह रहे हैं कि इंसान, भगवान ने जैसे इंसान बनाए, इंसान वैसे इंसान नहीं बना सकता। Why do the authors consider humans to be of a recent origin? तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो लेखक है वो, अ, ह्यूमंस को अभी-अभी की रचना क्यों बता रहे हैं कि वो कुछ सालों पहले ही बनाए गए हैं, कुछ करोड़ों साल पहले ही बने हैं, लेकिन यूनिवर्स जो है वो बहुत टाइम से पहले से ही एग्जिस्ट करता था। तो यो हमने लाइन पढ़ी थी जिसमें हमने डिस्कस भी किया था कि इंसान जो अभी-अभी पैदा हुए हैं, मतलब कुछ सालों करोड़ों साल पहले पैदा हुए हैं, उन्होंने इतने से टाइम में इतनी ज़्यादा इनोवेशंस, इतनी ज़्यादा तरक्की की, इतनी सारी खोजें की। अगर इंसान उसी समय से पैदा हुआ होता जिस समय से हमारा यूनिवर्स बना होता, तो अब तक तो वो कितनी ज़्यादा खोजें कर चुका होता, कितनी ज़्यादा आगे बढ़ चुके होते हम। इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है humans have improved rapidly in knowledge and technology. Humans बहुत जल्दी से, तेज़ी से नॉलेज और टेक्नोलॉजी की तरफ आगे बढ़ता जा रहा है। Had there been humans for millions of years, the progress would have been far greater. और अगर ह्यूमंस मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले से ही होते तो अब तक तो हम पता नहीं कितनी ज़्यादा प्रोग्रेस कर चुके होते। इसलिए ऑथर ने यहाँ पर ऐसा कहा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what do you understand by the term big bang theory? तो हमने लास्ट में देखा बिग बैंग थ्योरी के बारे में। तो ये थ्योरी क्या है, यूनिवर्स की थ्योरी है कि कैसे यूनिवर्स बना था। हाई डेंसिटी और टेम्परेचर की वजह से एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ था, जो कि नेबुला में ब्लास्ट हुआ था और जिससे सन और बाकी सारे प्लैनेट्स बने थे। यहाँ पर हमारे स्मॉल क्वेश्चन आंसर्स ख़त्म हो जाते हैं। इसके बाद जो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आंसर्स हैं वो स्टार्ट होते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, discuss the relevance of the title choosing our universe. तो यहाँ पर हमें रेलेवेंस बताना है टाइटल का कि क्या हमारा टाइटल है वो बिल्कुल सही रखा गया है।
तो क्या लिखा हुआ है? This chapter gives four views about the origin of the universe. इस चैप्टर में हमें फोर व्यूज पता चलते हैं कि कैसे हमारा यूनिवर्स बना था। The first view is based on the belief of Boshongo people of Central Africa. जो हमारा फर्स्ट व्यू है, जो कि बोशंगो पीपल हैं, जो कि बोशंगो कम्युनिटी है या फिर हम कहें कबीला है सेंट्रल अफ्रीका में, उसका है। और वो क्या व्यू है, अगर हम यहाँ पर एक्सप्लेन कर दे तो हमें एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाएंगे कि बुम्बा नाम के गॉड होते थे और उन्हें वोमिटिंग आई जिससे उन्होंने स्टार्स और बाकी सारे प्लैनेट्स बनाए। The second view is based on the Mayan legend and the third one on the Old Testament. तो इसमें सेकंड व्यू क्या था? मायान लीजेंड का था, जिसमें हमें पता चला कि कौन से इंसान बना था। और थर्ड कौन सा था? Old testament. Old testament में क्या लिखा था कि एडम और ईव को भगवान ने छः दिनों में बना दिया था। The fourth view is based on the theory of the big bang. और जो हमारा फोर्थ व्यू है वो बिग बैंग की थ्योरी है जो हमने सबसे लास्ट में पढ़ी थी। The authors leave it to us which which view we subscribe to. तो जो ऑथर्स हैं उन्होंने हमारे ऊपर ही छोड़ दिया कि हम कौन सा जो भी हमें थ्योरीज बताई गई है उनमें से हम कौन सी थ्योरी चूज़ करते हैं। And they leave the job of choosing our universe to us. और वो हमारे ऊपर ही छोड़ देते हैं कि हम हमारा यूनिवर्स कैसे चूज़ करते हैं। हम जो अफ्रीका के लोग हैं उनकी थ्योरी को मानते हैं या फिर, अ, मैक्सिको के लोगों की थ्योरी को मानते हैं या फिर ओल्ड टेस्टामेंट की थ्योरी को मानते हैं या बिग बैंग की थ्योरी को। तो उन्होंने पूरा पूरा जो डिसीजन है हमारे ऊपर छोड़ दिया। They mean to say that it is not important how the universe originated. तो यहाँ पर जो ऑथर है वो हमें कहता है कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि यूनिवर्स कैसे बना है। The important thing is what we make of the universe as it is now. Important ये है कि हम यूनिवर्स को कैसा बनाते हैं, मतलब हमारी पृथ्वी को, हमारे ब्रह्मांड को कैसा बनाते हैं। Therefore I think the title of the essay is quite relevant and meaningful. इसलिए मैं समझती हूँ कि जो हमारा एसे का टाइटल है चूजिंग our universe वो बिल्कुल मीनिंगफुल है और बिल्कुल सही है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the fiasco which has been discussed in the chapter choosing our universe. यहाँ पर फिएस्को का मतलब है असफलता। तो किस असफलता के बारे में हमने चैप्टर में देखा? There is a Mayan legend about the origin of the universe. तो जो मायान है, इसमें जो मायान की कथा थी जो हमने देखी थी, वो लोक कथा थी जो बहुत सालों से फेमस थी, वो यहाँ पर असफलता है। क्यों? According to this legend before the creation all that existed were the sea, the sky and the maker. तो इस क्रिएशन पे, मतलब कि इस कथा के अनुसार जब स्टार्टिंग में क्या था, सी थी, स्काई था, मतलब कि समुद्र था, आकाश था और रचयिता थे, मीन्स गॉड थे।
The maker felt unhappy because there was no one to praise him. तो ये हमने चैप्टर में देखा था कि भगवान इस वजह से बहुत ज़्यादा नाखुश थे क्योंकि कोई उनकी तारीफ़ करने के लिए नहीं था। Therefore he created the earth, mountain, trees and most animals. इसलिए उन्होंने क्या बनाया? पृथ्वी बनाई, पहाड़ बनाए, पेड़ बनाए और बहुत सारे जानवर बनाए। पर जो जानवर थे वो बोल नहीं सकते थे। But animals could not speak, so he decided to create humans. इसलिए उन्होंने इंसान बनाने की सोची। First he created humans out of mud and earth, but they only spoke nonsense. तो उन्होंने सबसे पहले किससे इंसान बनाए थे? मिट्टी से, लेकिन वो सिर्फ बकवास ही करते थे, इसलिए उन्होंने उन्हें घुलने के लिए छोड़ दिया। And then he created humans with wood. फिर उन्होंने किससे इंसान बनाए थे? लकड़ी से। और ये जो थे वो बहुत ही मंदबुद्धि थे, तो मेकर ने इन्हें डिस्ट्रॉय कर दिया। When the maker try to destroy them they escaped into the forest. लेकिन जब वो उनको डिस्ट्रॉय करने वाले थे तो वो कहाँ पर पहुँच गए थे? वो फॉरेस्ट में पहुँच गए थे, मतलब जंगल में। और वहाँ पर उन्होंने बहुत सारी चीज़ों का नुकसान भी किया था। और आज उनको हम क्या मानते हैं? लकड़ी के बने हुए इंसानों को आज हम उन्हें मंकी के रूप में जानते हैं। Thus the maker's effort proved as a fiasco, a shameful failure. तो यहाँ पर क्या बताया गया कि भगवान ने जब इंसान को बनाया तो पहले तो उन्होंने मिट्टी के इंसान बना दिए, जो कि उनकी तारीफ कर ही नहीं रहे थे, वो सिर्फ नॉनसेंस बोल रहे थे। और फिर जब उन्होंने लकड़ी के इंसान बनाए तो वो वहाँ से भाग गए और बहुत ज़्यादा उन्होंने नुकसान भी पहुँचाया जंगलों में। तो यहाँ पर जो मेकर है, मतलब कि जो भगवान है, वो जब इंसानों को बना रहे थे तो उनसे गड़बड़ी हुई और उसी को यहाँ पर फेलियर के रूप में बताया जा रहा है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the tone of the chapter choosing our universe. तो किस टोन में लिखा गया है? तो यहाँ पर टोन क्या है? सेटायरिकल है। सेटायर मतलब व्यंग्य में, कि वो मजाक बनाते हुए बता रही हैं। The chapter choosing our universe has been written in a satirical tone. व्यंग्य में उन्होंने ये लिखा है। The Boshongo and Mayan legends clearly hold the humans up to ridicule. तो जो बोशंगो और माया की जो कथाएँ थी उन्होंने स्पष्ट रूप से मानवों का उपहास बनाया है। कैसे कोई कह रहा है कि भाई इंसान जो है वो, अ, पहले मिट्टी से बनाए गए, फिर उन्हें बंदरों से बनाया, कोई कहता है उल्टी से निकल कर आए हैं, तो ये सब यहाँ पर मजाक बनाया जा रहा है। According to the Boshongo view, the great god Bumba vomited out the sun and the moon, the stars, some animals and finally man. तो जो हमने अभी बोला कि जो बोशंगो व्यू है उसके हिसाब से जो भगवान बुम्बा थे उन्होंने पहले उल्टी की किसकी? सूरज की, फिर उसके बाद में चाँद की, फिर तारों की और उसके बाद में कुछ जानवरों और इंसान की।
और according to the Mayan view the maker created first human from corn. और मायान के अनुसार जो हमारी लोक कथा थी उसके अनुसार उन्होंने मक्के से इंसान को बनाया है। The writer satirically add that today we make ethanol from corn but don't have the maker's feat of constructing people who can drink it. और यहाँ पर राइटर ने व्यंग्यात्मक तरीके से जो हमने पहले देखा उसमें ये भी बोला था कि भगवान ने तो कौन से इंसान बनाए, इंसानों ने कौन से क्या बनाई, दारू बनाई, मतलब कि मदिरा बनाई। और फिर यहाँ पर राइटर कहता है कि लेकिन इंसान कोई ऐसा कौन से इंसान नहीं बना पाया जो कि इसे पी सके। Bishop Ussher placed the origin of the earth at 9 in the morning on October 27, 4004 BC. और यहाँ पर बिशप उशर ने तो बिल्कुल टाइम ही बता दिया कि सुबह के 9 बजे अक्टूबर 27 तारीख को 4004 साल पहले जो हमारा यूनिवर्स है वो बन गया था। तो यहाँ पर क्या ये सच्चाई है? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज तक किसी को नहीं पता चला है कि किस डेट को या किस टाइम पे हमारा यूनिवर्स बना था। Clearly there is a satirical vein in all this descriptions. तो स्पष्ट तौर से इन सभी जो भी उन्होंने थ्योरीज बताई हैं उन सब में व्यंग्य का भाव है, वो मजाक में ये सब बोल रहे कि ऐसा ऐसा हुआ है, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है। मतलब कि ये कथाएँ तो सच है बट हम इन पे पूरी तरह से रेलिवेंट नहीं कह सकते कि इसमें जो लिखा गया वो बिल्कुल सच है और हमें इसे ही मान लेना चाहिए। The writer means to say that it is important how the universe originated. और लास्ट में राइटर क्या कहता है, ये हमारे लिए बिल्कुल भी इम्पोर्टेंट नहीं है कि यूनिवर्स कैसे बना। जैसे कुछ लोग जानना चाहेंगे इस क्वेश्चन को कि यूनिवर्स कैसे बना, लेकिन राइटर यहाँ पर कहना चाह रहा है कि ये हमारे लिए बिल्कुल भी इम्पोर्टेंट नहीं है कि यूनिवर्स कैसे बना। The important thing is what we choose to do with the universe as it today. लेकिन इम्पोर्टेंट क्या है कि हम इस ब्रह्मांड के साथ क्या करते हैं जैसा कि है आज है, तो हम इसके साथ कैसे इसका यूज़ करते हैं या कैसे इसे अच्छे में यूज़ करते हैं कि आगे हमें कोई प्रॉब्लम ना आए या हम इसे कैसा और बेहतर बना सकते हैं, ये इम्पोर्टेंट है। इसी के साथ हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स ख़त्म हो जाते हैं। मैं होप करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और आपके एग्ज़ाम में इससे हेल्प मिली होगी। Thank you so much.